आज के दौर में पढ़ाई महंगी हो गई है ये सब जानते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि भारत के कुछी स्कूलों में पढ़ने के लिए अमीर छात्र इतनी फीज चुकाते हैं कि एक औसत भारतिय परिवार की सालाना आमदनी उसमें खप जाए हाला कि इन स्कूलों में आम भारतियों के बच्चे पढ़ते भी नहीं है इनमें देश दुनिया के कुछ चुनिंदा अमीरों के भी बच्चे पढ़ते हैं फीज के हिसाफ से इन स्कूलों में सुख सुविधाओं का भी ऐसे ही खयाल रखा जाता है यहां के क्लास रूम किसी होटल के कमडे से कम नहीं होते हैं इन स्कूलों में पढ़ाई भी शांदार होती है आज हम आपको भारत के टॉप 5 स्कूलों के बारे में बताएंगे जहां चात्रों को लाखों में फीस चुकानी परती है दस सिंधिया स्कूल देश के सबसे महगे स्कूलों में से एक है यहां चात्रों को लाखों में फीस चुकानी परती है इस स्कूल को गौलियर के महराजा माधवराफ सिंधिया ने 1897 नबे में सिंधिया में इस्थापना की थी यह स्कूल गौलियर के किले पर 110 एकड में बना है हाला कि यह स्कूल केवल लड़कों के लिए है इस स्कूल में पांचवी कक्षा से लेकर बार्वी कक्षा तक की पढ़ाई होती है फीस की बात करें तो सिंधिया स्कूल की फीस 12 लाख रुपय तक है इस स्कूल से देश के कई दिगज पढ़ें है दोन स्कूल भारत के सबसे मशूर स्कूलों में से एक है उत्राखंड के पहाडों में बसा यह स्कूल देश के सबसे खुबसूरत स्कूलों में से एक है इस स्कूल के शुरुआत सन 1929 में हुई थी इस स्कूल में भारत के सबसे अमीर घरानों के बच्चे पढ़ते हैं इस स्कूल में राजीव गांधी, राहूल गांधी, हीरो ग्रूप के प्रमुक सुनील मुझाल और पवन मुझाल जैसे लोग पढ़ चुके हैं इस स्कूल की सालाना फीस की बात करें तो यह 9,70,000 रुपए है इसके साथ 25,000 तर्म फीस अलग से लगती है इसके साथ ही ददून स्कूल में अड्मिशन के दोरान आपको 3,05,000 रुपए का सिक्योरिटी डिपोजिट भी जमा करानी पड़ती है इकोल मुंडियेल वर्ल्ड स्कूल देश का पहला अंतररास्ट्री स्कूल है जो मुंबई में है यह स्कूल डिप्लोमा प्रोग्राम के साथ आईबी प्राइमरी इयर्स प्रोग्राम और मिडल इयर्स प्रोग्राम के लिए बनाया गया है यह स्कूल मुंबई के जुहू में गुलमोहर क्रोस रोड परिस्थित है इस स्कूल को इंटरनाशनल बैकल लॉरियेट स्कूल का दर्जा प्राप्त है इस स्कूल की सालाना फीस की बात करें तो यहां 10,90,000 रुपए है यहां देश के कुछ सबसे बड़े स्कूलों में से एक है जो करीब 30 एकड में फैला हुआ है इस स्कूल में देश के कई बड़े नेताओं ने पढ़ाई की है इस स्कूल के स्थापना 1937 में वेलहम प्रिपरेटरी स्कूल के तौर पे हुई थी इस स्कूल को MS OLIFANT ने बनवाया था इस स्कूल में पढ़ने वाले नेताओं की बात करें तो इसमें संजय गांधी, मरी शंकर रायर, नवीन पतनायक, विक्रम सेट, अमरिंदर सिंग जैसे नेताओं ने पढ़ाई की है इस स्कूल की सालाना फीस की बात करें तो यह 5,70,000 रुपए है इसके साथ ही ट्विशन और अनिफ फैसिलिटी के लिए यहां अलग से 1,00,000 रुपए देना पड़ता है वोड इस्टॉक स्कूल मसूरी की छोटी सी खूबसूरत पहाडी लंड़ोर में स्थित है इस स्कूल के कैमपेस से दहरदून की श्रांदार पहाड़ियां दिखती है इस स्कूल की बात करें तो वोड इस्टॉक स्कूल एशिया के सबसे पुराने रेजिडेंशिल स्कूलों में से एक है वहीं अगर यहां लगने वाले फीज की बात करें तो यहां कक्षा 12 की फीज 15,90,000 रुपए है जबकि एडमीशन के समय यहां 4,00,000 डिपोजर देना होता है जो वापस नहीं की जाती है अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करें